दोस्तों आज हम लोग जो है prototype 1 को try करने वाले हैं और इसकी installation वीडियो जो है मैं आज डाल रहा हूँ और आपको आज बताऊंगा किस तरीके से आप लोग अपने device के अंदर prototype 1 को यहाँ पर प्रॉपरली यहाँ पर रन कर सकते हो without lag without any crash वगेरा सब कुछ इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो वीडियो को आप लोग end तक देखते रहेगा और make sure आप लोग इस चैनल को subscribe कर लो आपको ऐसी amazing वीडियो अमारे चैनल पर देखने को मिलती रहती है यहाँ पर Carcer Speed को 200 कर लेना इसके बाद दुस्तों यहाँ पे आप लोग को Box64 0.3.5 इंस्टॉल करना है इसायअ आप लोग इंस्टॉल कर लेना ड के बटण पर क्लिक कर कर इसके बाद दुस्तों यहाँ पर आप लोग को एक preset create करनी है आप लोग को save legacy 0 कर लेना है ठीक है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को build block fast block को 1 पे कर लेना है ठीक है यह सारी चीज़ें आप लोग इस तरीके sim to sim कर लेना and then आप लोग मेरी settings को copy करना इसी settings पर perfectly work करने वाला है यहाँ से हम लोग अपना proto 1 का select कर ले हैं इसके बाद container settings पर हम लोग regulation को 720p पर रखने वाले हैं इसके बाद guys यहाँ पे जो है हमारा turnip driver select करेंगे अगर आप लोग का अधर है तो आप लोग vortex भी select कर सकती हो so आप लोग जो है यहाँ पे वाला select कर लेना ठीक है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग जो है 2.6.1 यहाँ पे select करेंगे dxv के configuration ठीक है so guys आप लोग install कर लेना यहाँ से आप लोग install कर बाऊगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग max device memory को आप लोग 248 करेना और इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है environment variables पर click करोगे तो यहाँ पे FVS देखने को मिल जाएंगे इसके बाद आप लोग को advanced settings पर proto 1 का यहाँ पे जो हमने preset create करी थी वो select करना है और यहाँ पे start up को आप लोग को install कर लेना है और इसके बाद यह यह सारे CPUs और Windows 10 select करना है इसके बाद यहाँ पे आप लोग को एक shortcut create कर लेना है make sure आप लोग एक shortcut create करना shortcut की settings देखलो same to same settings रहेंगी कोई changes नहीं रहेगा DXV के version और आप लोग देख सकते हो सब कुछ मैंने वही रखा हुआ है और एक चीज आप लोग को मैं बता दूँ यहाँ पे audio fix करने के लिए आप लोग को जो X audio है उसे आप लोग को built in कर ले रहा है so इसके बाद environment में आ जाएंगे तो यहाँ पे यह दोनों चीज़े add कर लेना इसके अंदर जो कि हमने add करी हुई है आप देखो यह सारे check है तो आप लोग इन सब को check कर लेना ठीक है आप लोग को complete installation दिखा रहा हूँ तो आप लोग make sure आप लोग जो है द्यान से watch करना ठीक है इसके बाद guys यहाँ पे आप लोग advanced settings पर click करोगे तो यहाँ पे देखो guys proton one यहाँ पे हम लोग select करेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैंने controllers बना रखे हैं तो यहाँ पे देखो मैंने full screen करा बट यहाँ पे game run नहीं हुआ है ठीक है और साथ screen recording की बज़े से भी हो सकता है first time में open नहीं हो रहा है मेरा आप लोग का first time मेंRR ही open ऑजाए तो चलो यहाां पे करता क्या हमेंए इसे close करूँगा ठीक है धाला करने के बादSet यहाँ पे मैंने काफि दिर वेट कर रहा नहीं हुआ है बट यहां पे ysे close करेंगे close करने के बाद दोस्तो 83 करेंग ए deveard से start करने है और आप लोग को cursor को देखना है cursor आपका जो है blink करेगा बंद हो जाएगा ठीक है देन आपका game start हो जाएगा सो यहाँ पर देखो अभी cursor हमारा fps के वाजुं में बंद हो गया cursor आना बंद हो गया और देन हमारा game भी start हो गया है टेरेको जाओंगा मैं ज líp स्क्राइब कर दूदार को मैं उपसिंस पर छाओंगा। फॉंस पर ग्राफिक्स को आइक कर दूँगा यहाँ पर कन्ट्रोल औडियो और वीडियो पर हम क्लिक करेंगे वीडियो पर क्लिक करने के बाद दुस्त यहाँ पर 720p resolution हमने रख्य हुई है और brightness आप लोग चाहे तो increase कर सकते हैं और हम यहाँ पर increase करेंगे देखो यहाँ से और अगर आप लोग का low end device है तो guys आप लोग video memory बाकी सारी चीजे low पर रख सकते हो बाकी मैंने जो है बाकी चीजे मैंने high कर दाई है sort, shadow वगेरा जो है मेरी low रहेगी बाकी मैं यहाँ पर ग्राफिक से quality को high करने वाला हूँ so अब यहाँ आप लोग देखना है यहाँ पर मैं इसे high medium यहाँ से आप लोग easily select कर सकते हो सब कुछ बता रहा हूँ इसना deeply मैं आप लोग को बताता हूँ दोस्तों तो आप लोग please वीडियो को like कर दीजेगा और make sure आप लोग इस वीडियो को like करके चैनल को subscribe करेंगे subscribe करना काफ़ी जदा जरूरी है save कर देता हूँ मैं इसके बाद यहां से हम लोग जो है game को continue करेंगे yes button press करेंगे game को continue करेंगे क्योंकि हमने already play कर रखा है यहां पर देखो कुछ जगए पर हमारा game save भी है तो हम लोग जो है जो है start कर देते हैं enter button दुबारा से press करेंगे और यहां पर loading screen चलेगी तो loading screen पर हमें थोड़ा सा wait कर लेना है सो यहां पर हम प्रॉपली यहां पर wait करेंगे का इस थोड़ा सा कुछ दिर wait करने के बाद दुस्तों आप लोग को करना क्या है 3 lines पर click करकर दुस्तों यहां पर आप लोग को options पर आके CPUs को on कर देना है 3 CPUs तक on कर देना ताकि आप लोग का game जो है audio वगेरा है वो properly आरने लगे ठीक है तो यहां पर 3 CPUs को on करना है guys दुस्तों जब आप लोग का game स्टार्ट हो साता है उसके बाद दुस्तों आप लोग को task manager को दुबारा से open करना है game पर click करके 3 lines पर click करके सारे CPUs को on कर देना है then आपका game इतना ज़्यादा smoothly चलने लगेगा guys क्या है बोलो आप लोग का game बहुत ज़्यादा smooth चलेगा अगरा यह नहीं बनाए और इतना अच्छे graphics के साथ यहाँ पर prototype 1 को यहाँ पर इन्होंने modify कर रखा है तो आप लोग जाके subscribe कर लेना और video को like कर देना and then credit भी मैं उनको दूंगा क्योंकि guys उनकी settings को मैं use करकर यहाँ पर काफी smoothly prototype 1 को मैं use कर पा रहा हूं तो आप लोग जो है video को like करके channel पर नहीं आया हो subscribe जरूद से कर लेना guys description में दिये गए channel को भी subscribe कर लेना guys subscribe करना काफी ज़्यादा जरूरी है so subscribe कर लेना ठीक है और अब यह आप लोग देखी सकते हो कितना ज्यादा amazing gameplay देखने को बिल रहा है so आप लोग gameplay watch करो दोस्तों मैंने आप लोग के लिए gameplay वहाँ सारा add कर रखा है ताकि आप लोग को लगे ना कि भाई game में हमने जो है gameplay नहीं दिखाया है so आप लोग gameplay देखो काफी देर तक मैंने play कर रहा है game को और वीडियो को आप लोग ने like नहीं किया है तो like कर देना है चैनल पर नहीं आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरू से कर लेना है मैं मिलता हूंग लिए किसी नई वीडियो के साथ में जब तक लिए जब तक लिए जब तक लिए जए हिन वादमात्रम कर दो करेंग्से कर दो लिए बदिए अर्ग वादव में गया वार जाल किवर तक लिए जब अज़ थारू इंक लिए प्लाइर ल़्ट थीडियों झाँ प्लाव में वे खेंग्सेन वेडियों ऐसे है वे और शेर स्धक्ज की टो रहाद़ वीडियों गाइब टाराब नखरेबू से जो वाउड़ूसे एड़िये इफारे जुख रचाइबू, झाम्नेट काईबूसे टे वाउड़ को गाउड़ के वाउड़ूसे टे टूरेज टे जु झाहाइबूसे एताइबूसे हैं shadow also or 00 00 00 00 झाल अब्राइब आपनों अब्राइब अब्राइब जाता है कर दो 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 झाल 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 झाल